तो बच्चो आज मैं शिक्स क्लास को पढ़ाऊंगी और वीडियो शुरू होने से पहले आप अपनी कॉपी, पैंसिल, पैंस, सब निकाल के बैठ जाएं क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको खुशन दूँगी जो कि आपको करने हैं और बच्चो आज मैं आपको हिंदी रीडर का पार्ट वन पढ़ा रही हूँ और पार्ट वन है हमारा वो चिडिया जो मैं आपको पहले इसकी पोयम पढ़के फिर उसके बाद इसका भावर्थ बताऊंगी आप इसको भिकुल ध्यान से सुने वो चिडिया जो चोच मार कर दूद भरे जुडी के दाने रुची से रस लेखा लेती है वो चोटी संतोशी चिडिया नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे अन से बहुत प्यार है वो चडिया जो कंट खोल कर बूढे बन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है वो छोटी मू बोली चडिया नीले पंखो वाली मैं हूँ मुझे विजन से बहुत प्यार है वो चडिया जो चोच मार कर बढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मूती ले आती है वो छोटी गरवीली चडिया नीले पंखो वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है बच्चो ये आपकी जो कवीता है वो चडिया जो अब मैं आपको बताऊंगी इसका भावर्थ की प्रस्तुत कवीता में कवी ने बताया है कि उसका सभाव नीले पंखो वाली एक छोटी चडिया के समान, छोटी चडिया के सभाव से सामे रखता है या उसकी तरह है, जो संतोशी है, अन्य से बहुत प्यार करती है और अपने पन वा उन्मुक्त कंट से पुराने घनेवन में बेरोग टोग काती है चडिया मुँ बोली है, वो एक आंत में भी उमंग से रहती है उफंती हुई नदी के विशय में जानते हुए भी वो जल की मोती जैसी बूंदों को अपनी चोँच में भरकर लाती है वो सहासी है, उसे स्वैपर गर्व है, तथा नदी से उसे बहुत लगाओ भी है बच्चो आपने देखा कि किस चरह इस कवीता का मैंने आपको भावर्थ बताया कि वो चडिया जो, अब मैं आपको इसके question and answers बताऊंगी तो आप देखेंगे बच्चो, इसका पहला question, अब आप अपनी copy निकाल लें और पहला question तो ये है आपका कि आप इसके भावर्थ जो है उनको करेंगे और जो इसका शबदर्थ है उसको भी आप copy में करेंगे पहला question है बच्चो, इसका कवीता को पढ़ने के बाद आपके मन में चडिया का जो चितर उभरता है उसे कुछ पंक्तियों में लिखिए आप इस पूरी कवीता को पढ़ेंगे और इस question को आप स्वय करेंगे कि आपको कवीता को पढ़कर कैसा लगा आपने कैसा महसूस किया या कवीता आपको कैसी लगी दूसरा question है आपका कवीता का कोई अनुपयूगत शिर्शक सोच कर लिखिए तो अगर हम सोचें कि इसका दूसरा शिर्शक क्या हो सकता है तो इसका दूसरा शिर्शक हो सकता है नीली चडिया question number 3 है हमारा कवीता के अधार पर बताईए कि चडिया को किन किन चीजों से बहुत प्यार है तो बच्चो चडिया को वीजन से बहुत प्यार है नदी से बहुत प्यार है अन से बहुत प्यार है और गाना भी जब वो गाती है उससे भी वो बहुत प्यार करती है क्वेशन नंबर हमारा चार है कि कवीता के प्रथम चंद में चडिया क्या कह रही है कि उसका सभाव नीले पंखो वाली एक ऐसी छोटी चडिया के सभाव से सामे रखता है जो संतोशी है अन से बहुत प्यार करती है और अपने पंसे भी वो उन्मुक्त है फिर है बच्चो हमारा question number 5, question number 5 है कवीता के दूसरे चंद को चड़िया किस प्रकार कह रही है या उसमें वो क्या कहना चाहती है, तो दूसरे चंद में चड़िया बता रही है, कह रही है, अपने पनवा उन्मुक्त कंट से पुराने घनेवन में बेरोग टोग गाती है, चड या आखरी paragraph में क्या कह रही है, या लाज चंद में वो क्या कह रही है, तो लाज चंद में वो कहती है, उफनती हुई नदी के विशह में जानते हुए भी वो जल की मोती जैसी बूंदों को अपनी चोज में भरकर लाती है, वो सहासी है, उसे स्वय पर गर्व है, तथा इसका भावर्थ भी कौपी में लिखेंगे